हेलो दोस्तों, वैसे तो ज़्यादातर लोग phonepe के माध्यम से मोबाइल रिचार्ज करना जानते ही होंगे, लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी तक phonepe से मोबाइल रिचार्ज करना नहीं जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो ये phonepe का होम पेज है, इस टाइप से कुछ होम पेज आपको दिखाई पड़ता है। थोड़ा सा आप नीचे को देखते हैं तो यहाँ पे एक मोबाइल रिचार्ज का ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सर्च बॉक्स में अगर आपको मोबाइल नंबर याद है तो यहाँ पे डायरेक्टली अपना मोबाइल नंबर आपने एंटर कर लेना है। अगर आपको अपना मोबाइल नंबर या जिस भी मोबाइल नंबर पे आप रिचार्ज करना चाहते हैं वो याद नहीं है तो ये आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स नंबर यहाँ पे कुछ इस टाइप से दिखाई पड़ेंगे। तो यहाँ पे आप अपने कॉन्टैक्ट को भी सर्च कर सकते हैं। जैसे अभी मैं अपने कॉन्टैक्ट, एक कॉन्टैक्ट का नाम यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो इस टाइप से अगर मैंने ये नाम लिखा तो वो कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो इस कॉन्टैक्ट पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे अभी प्रोसेसिंग हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दिखा रहा है कि ये वी आई वोडाफोन आइडिया का सिम है और ये उत्तर प्रदेश वेस्ट का सिम है। यहाँ पे कुछ इस टाइप से दिखाता है और यहाँ पे अलग-अलग टाइप के प्लान दिखा रहा है, जैसे one to one made for you plan में अलग-अलग टाइप के यहाँ पे प्लान्स दिखा रहा है। और हीरो अनलिमिटेड में अगर टिक करते हैं तो इसके अंदर भी कई सारे प्लान्स ये दिखाता है अलग-अलग टाइप के। इसके बाद डाटा वाले प्लान ये यहाँ पे दिखाता है और कई टाइप के यहाँ पे प्लान्स दिखाता है, जैसे yearly plans, unlimited plans, entertainment plans. तो इस टाइप से आपको अपना प्लान सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे एक प्लान सेलेक्ट कर लेता हूँ आपको जस्ट दिखाने के लिए। यहाँ पे मैंने एक प्लान सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पे मैं इस प्लान को सेलेक्ट कर लूँगा और इस पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई पड़ता है। इसके बाद आपको प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपके अकाउंट नंबर यहाँ पे दिखाई देने लगेंगे, बैंक अकाउंट नंबर कि किस बैंक अकाउंट से आप 110 रुपया डिडक्ट करना चाहते हैं। यहाँ पे एक चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिचार्ज अमाउंट जो है 108 रुपये का है, लेकिन यहाँ पे प्लेटफॉर्म फ़ी भी ये दो रुपये चार्ज हमसे कर रहा है। तो 110 रुपये अभी आपको 108 रुपये वाले रिचार्ज के पड़ने वाले हैं। इसके बाद सिंपली आपको पे 110 वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे ये आपसे आपके 6 डिजिट का यूपीआई पिन पूछ रहा है। यहाँ पे आपको अपना 6 डिजिट का 6 अंकों का यूपीआई पिन डाल लेना है और इसके बाद सीधा आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये अभी कनेक्टिंग हो रहा है कि हमारा रिचार्ज अभी सक्सेसफुल हो चुका है। कुछ इस टाइप से आपका ये रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके बाद डन वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो अभी आपका ये रिचार्ज पूरा सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे होम पेज पे अगर आप आते हैं और हिस्ट्री पे आप यहाँ पे अपना रिचार्ज भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा रिचार्ज यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। फर्स्ट में आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है 30 सेकंड पहले यहाँ पे हमारा रिचार्ज अभी सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे पेमेंट डिटेल भी आपको दिखाई पड़ रही है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी भी आपको दिखाई पड़ रही है। कुछ इस टाइप से अभी आपका रिचार्ज सक्सेसफुल हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप phonepe की मदद से अपना mobile recharge कर सकते हैं। धन्यवाद।